अगर आपको group ungroup करना है तो shortcut की मजद से आप group या फिर ungroup column को या किसी row को कर पाएं इसके लिए क्या करना है आपको उस column को select करना है या उस row को select करना है Mac user है तो आपको प्रेस करना है shift और option उसके बाद right side वाला arrow की इससे आपका group हो जाएगा और आप इसे देख सकते हैं या पे plus कर निशान है इसमें click करेंगे तो expand होगा अगर इसमें minus में click करेंगे तो ये collapse हो जाएगा तो ungroup करने के लिए same process है shift option और left side वाला arrow की इससे आपका group ungroup हो जाएगा यही चीज अगर आप window में करना चाहते हैं तो आपको करना है shift, control और right side वाला arrow की ग्रूप करने के लिए left side वाला arrow की ungroup करने के लिए ऐसे ही same row के लिए भी आप कर सकते हैं shift option और right side वाला arrow की इससे आपका group हो जाएगा row shift option और left side arrow की ungroup हो जाएगा एक चीज और make sure करना है कि आपने shortcut enable कर रखा है अगर आपने shortcut enable नहीं किया है तो इसके पहले वाली वीडियो मेरे देखने पड़ेगी आपको तो मैंने बताया है कि तरीके से आप shortcut enable कर सकते हैं आपने google sheet में